दोस्तों, आज मैं आपको Realme 7 मोबाइल पे कॉम्बो चेंज करना सिखाऊंगा। अगर आपको चेंज करना नहीं आता है या फिर बिल्कुल आपका हाथ सेट नहीं है या फिर आप नए हैं तो आप इस वीडियो को देखकर सीख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और एक प्यारा सा कमेंट आप कर सकते हैं हमें मोटिवेट करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर इस मोबाइल में जो कॉम्बो ऑलरेडी इसमें लगा हुआ है उसकी हालत आप देख सकते हैं। ये वर्क नहीं कर रहा है, अभी मोबाइल स्विच ऑफ किया हुआ है क्योंकि ये काम बिल्कुल भी नहीं कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हमें इस बैक पैनल को खोलना रहेगा। बैक पैनल को खोलने के लिए इसमें प्लास्टिक बैग है तो ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी पड़ेगी। अगर ग्लास वाला रहता तो थोड़ा सा मैं सेफ तरीके से खोलना पड़ सकता था। तो यहाँ पर ये प्लास्टिक बैग आसानी से खुल जाता है। कस्टमर ने पहले इसमें काम किया हुआ है तो यहाँ पर ये प्लास्टिक बैग ऑलरेडी खुला हुआ है। तो एक जगह से हम इसको हल्का सा उठाएंगे, ठीक है, एक जगह से हल्का सा कटर डाल के इसको उठाएंगे और ज़्यादा आपने ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है, अंदर प्रॉब्लम हो सकती है। तो हल्का मैंने इसको उठा दिया है, ये देखिए। अब यहाँ पर इस तरीके से ओपनर लीजिए या फिर एक कटर या फिर आप प्लास्टिक का ना आप पत्ता ले सकते हैं, जैसे वाइंडिंग पेपर आप समझ लीजिए, उसको आप ले सकते हैं, इसको कट करके निकाल सकते हैं। ठीक है, मेरे पास ओपनर है, अगर आपके पास नहीं है तो ओपनर ले लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए ऑलरेडी ये खुला हुआ था तो ज़्यादा मशक्क़त मुझे नहीं करनी पड़ी। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए डिज़ाइन है या फिर क्या है पता नहीं, डिज़ाइन ही है। मुझे लगा ऑलरेडी ये पहले से क्रैक हुआ था। ठीक है, डिज़ाइन ही है। एक बार मुझे भी यहाँ पर धोखा जैसा लग गया था। चलिए कोई बात नहीं। अब यहाँ पर इसको हमने कैसे खोलना है, देखिए यहाँ पर जो इसमें डिस्प्ले लगी हुई है उसका जो पत्ता है वो ऊपर से कनेक्टेड है। अब किसी किसी में क्या होता है ना, ये पत्ता इधर से होते हुए नीचे नीचे यहाँ पर जाता है, तो किसी किसी में दो सेक्शन होते हैं, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। किसी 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 मोबाइल में दोनों खोलना पड़ता है, किसी किसी मोबाइल में ऊपर वाला सेक्शन खोल के काम चल जाता है। लेकिन इसमें क्या है कि पूरा यहाँ पर ये ये पूरा फ्रेम ही हमें खोलना पड़ेगा, तब जाके यहाँ पर ये हम इसको एक्सेस कर पाएंगे। ठीक है, तो एक Screwdriver है मेरे पास, इससे फटाफट से मैं खोलता हूँ। तो वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लूँगा ताकि आपका भी टाइम बचे रहे और मेरी वीडियो का ड्यूरेशन भी ज़्यादा लंबा ना हो। चलिए, तो फाइनली यहाँ पर हमने सारे स्क्रू खोल लिए हैं। तो ये सभी स्क्रू हम एक एक तरफ को कर लेते हैं और इसको हम खोलेंगे। तो यहाँ पर एक जगह से इसको नाखून डाल के या फिर आप इसमें ओपनर डाल के इसको उठा सकते हैं। इस तरीके से उठाना है और इस तरीके से इसको खोलना है। ठीक है, इस तरीके से इसको खोलना है और यहाँ पर भी आप इसको इस तरीके से खोल सकते हैं। ठीक है, तो फाइनली ये खुल चुका है। इसको रखते हैं साइड पे और यहाँ पर एक फिंगरप्रिंट का पत्ता रहता है, उसको आपने सावधानी से खोलना रहेगा। ठीक है, इसमें फिंगरप्रिंट इसके अंदर रहता है। तो यहाँ पर इसको हम अलग कर लेते हैं और ये रबर इसको हमने यहाँ पर रख लेना है। ठीक है, तो इसको हम खोलते हैं।
देखिए ओपन हो चुका है। और यहाँ पर जो डिस्प्ले का पत्ता है वो मे बी ये वाला है। तो सबसे पहले हम इसकी बैटरी को अलग करेंगे। तो बैटरी को अलग करने के लिए इसके मेन पत्ते को भी लगता है मुझे हटाना ही पड़ेगा। एक सेकेंड, पहले इसकी बैटरी के पत्ते को हम अलग करते हैं, ये मेन पत्ते को अलग करते हैं और इसको उठा के अलग कर लेंगे। और बैटरी को खोलने के लिए आप इसको खींच के खोल सकते हैं और ध्यान रहे वो पत्ता कटे ना, इसको उठा के बैटरी को आप अलग कर लीजिएगा। और यहाँ पर ये डिस्प्ले का पत्ता है, इसको हम उठाएंगे और डिस्प्ले को बाहर कर लेंगे। यहाँ से थोड़ा सा पुश कीजिए और डिस्प्ले आपकी बाहर निकल जाएगी। अब जो डिस्प्ले हम यहाँ पर ख़रीद के लेके आए हैं या फिर जो Folder हम ख़रीद के लेके आए हैं उसको हम सबसे पहले चेक करेंगे, क्योंकि मैं चेक करके नहीं लाया था इसको, तो अभी चेक कर लूँगा, अगर कोई प्रॉब्लम रहेगी तो मैं चेंज कर लूँगा, ठीक है। तो अभी चेक कर लेते हैं, टच वच करके देख लेंगे, अगर बिल्कुल परफेक्टली काम करेगी तो मैं यहाँ पर इसको सेट कर लूँगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर एक गड़बड़ हो गई है, जो डिस्प्ले मैंने ख़रीदी थी वो डिस्प्ले इसमें अटैच नहीं हो पा रही है। असल में ये Realme 7 की डिस्प्ले नहीं है, मुझे लगता है कि प्रो की डिस्प्ले है। ये थोड़ा सा इसका साइज़ बड़ा है, देखिए इधर से भी और इधर से भी। फाइनली हमने यहाँ पर नया Folder मंगवा लिया है। पूरा एक दिन का मुझे वेट करना पड़ा और Folder अभी हमारे पास आ चुका है। जो कल यानी कि इसी वीडियो में कुछ देर पहले आप Folder देख रहे थे वो Realme 7i का था, तो थोड़ा सा बड़ा मुझे लगा। आज मैं पूरा चेक करके यहाँ पर इसको लेके आया हूँ। तो अब मैं इसको यहाँ पर अटैच करूँगा। जब आप Folder को लेके आते हैं तो यहाँ पर एक सील होती है। अब आपके वहाँ की पता नहीं क्या पॉलिसी है, हमारे यहाँ कैसे कि ये जब तक ये सील रहेगी तब तक Folder की वारंटी होती है, यानी कि आप चेक कर सकते हैं, आप इसको अच्छी तरीके से देख सकते हैं। जब आप सेटिस्फाई हो जाते हैं तब इसको तब इसको आप पैक करेंगे तो उस वक्त ये सील तब आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो तब तक की वारंटी रहती है जब तक आप इसको अच्छी तरीके से चेक न कर लें। तो यहाँ पर कल वो तो अच्छा हुआ भाई मैंने इसको तोड़ा नहीं था, वरना वो भी मेरे सर पड़ता। काफ़ी बार क्या होता है, ये Folder जब आप लेके आते हैं उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती हैं। दोस्तों काफ़ी बार हमें नुकसान भी उठाना पड़ता है। काफ़ी लोग सोचते हैं बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, बट ऐसा नहीं है, नुकसान भी बहुत ज़्यादा उठाना पड़ता है। आप लोगों को तो पता होगा, अगर आप इस काम पे प्रोफेशनल हैं या फिर आप लोग ये काम ज़्यादातर करते होंगे तो कोई मैकेनिक इस वीडियो को देख रहा हो तो उसे ज़्यादा पता होगा। अब मैं यहाँ पर इसके इसको भी तोड़ दूँगा और सभी ये निकाल लूँगा। उसके बाद मैं इसको फिट, इसको फिट करूँगा, अटैच करूँगा सही तरीके से। तो यहाँ पर ये आसानी से इस तरीके से निकल जाता है। देखिए इसको निकालना बहुत ज़रूरी है, वरना ये नीचे स्पेस घेरने लगता है, क्योंकि फिक्स स्पेस रहता है और थोड़ा सा मोटा भी होता है, इसकी वजह से कहीं ना कहीं कभी कभी ना कभी दिक्कत आ जाती है। तो इसको बहुत ही अच्छी तरीके से आपने निकालना है। देखिए तो फाइनली ये निकल चुका है। इसके बाद बारी आती है इस पन्नी को निकालने की। इससे कैमरा में धूल वगैरह नहीं, इस कैमरा वाले होल पे धूल नहीं जाती, इसलिए इस तरीके से इसमें लगा के रखते हैं कंपनी वाले। अब तीसरी चीज़ है, आपने इसको उतारना है, ये वाली पन्नी को। तो इस तरीके से आप इसको उतारेंगे और अलग कर लेंगे। देखिए इसमें एक अलग से लगा हुआ है तो उसको आप यहाँ पर रख सकते हैं, बाकी इसको आप निकाल लीजिएगा। देख लीजिए इस तरीके से नीचे वाले को रहने दीजिएगा। अब यहाँ पर इसको आपने निकालना और यहाँ पर इसको भी आपने निकालना है। इसको हम बाद में निकालेंगे, पहले हम एक काम करते हैं, इसमें ग्लू लगा लेते हैं। देखिए ग्लू यहाँ पर बहुत सारी क्वालिटी का आता है। फ़िलहाल जो मैं ग्लू इस्तेमाल करता हूँ ये वाला है, आप देख सकते हैं, इसकी फ़ोटो खींच के आप दिखा सकते हैं। ये थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी का मुझे लगता है। अब यहाँ पर मैंने कल इसको क्लीन वगैरह भी कर लिया था अच्छी तरीके से। अब ये जो है ना, ये दूसरी बार रिपेयर हो रहा है। पहली बार जिसने भी इसको रिपेयर किया, पहली बार जिसने भी इसमें Folder डाला, उसने एक यहाँ पर गलती करी है। यहाँ पर एक ईयर पीस का, ईयर पीस के पास में एक प्लास्टिक होता है, उस प्लास्टिक को पहले जो भी इसको रिपेयर कर चुका उसने प्लास्टिक नहीं लगाया था, तो इसमें इस ईयर पीस का प्लास्टिक नहीं है, तो मेरे पास भी नहीं है, वरना मैं इसमें लगा लेता। मैंने पता भी किया था बट शॉप में मिला नहीं मुझे। चलिए जो भी है, अब इसको पैक तो करना ही पड़ेगा, बिना प्लास्टिक के मोबाइल को छोड़ भी तो नहीं सकते हैं। कस्टमर कस्टमर ने बोला भाई ऐसे लगा दो। तो पहले काफ़ी लोग जल्दबाजी में रिपेयर करते हैं तो कुछ छोटी छोटी चीज़ें भूल जाते हैं। तो ये रबर है, जैसे अगर निकली है तो उसको लगा लें, वरना इधर धूल चली जाती है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको काफ़ी लोग नोट नहीं करते हैं। तो चलिए मैं फटाफट से यहाँ पर ग्लू लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको अच्छे से बता दूँगा जो जो भी स्टेप मेन में रहेंगे। यहाँ पर मैंने ग्लू लगा लिया है। अब एक चीज़ आप ध्यान रखिए, इस जगह पे सेंसर होता है तो ये जो होल है उनमें ग्लू मत भर दीजिएगा, वरना बार बार स्क्रीन ऑफ होने की समस्या आती रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पर इस पन्नी को हम निकाल देते हैं फटाफट। इसमें ग्लू रहता है जो आपके मदरबोर्ड सॉरी मोबाइल की बॉडी से अटैच हो जाता है। ठीक है, एक ये पन्नी है और एक ये है, इसको आप सावधानी पूर्वक निकाल लीजिएगा इस तरीके से। चलिए निकल चुका है, अब हम इसको फिट करेंगे। चलिए ऐसे रखते हैं सबसे पहले और ऐसे हम इसको अटैच करेंगे और इस तरीके से देखिए फिट हो गया है ये बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ पर इसको थोड़ा सा सीधा कर लो और उसके बाद ये आप कनेक्टर को अटैच कर लो इस तरीके से। उसके बाद इस तरीके से करने के बाद यहाँ पर इसको बैटरी के ऊपर से लगाना है और यहाँ पर इसको इस तरीके से अटैच करना है। देखिए इसको दबाना है इस तरीके से।
देखिए अब ये लग चुकी है सही से, ये लग जाएगा यहाँ पर और ये लग जाएगा आपका मेन इधर पे जो इसका पत्ता है इस जगह पे। चलिए एक बार मैं आपको ऑन करके इसका टेस्टिंग करवा देता हूँ, उसके बाद मैं फाइनली इसको पैक करूँगा। तो यहाँ पर दबाते हैं क्योंकि इसका बटन है, इसको ऑन करता हूँ। इसमें देखिए Realme और ये सब लिखा हुआ आएगा। वेट करते हैं इसके ऑन होने का, तब तक हम इसको पैक कर लेते हैं, ठीक है। इसको पैक करने के लिए आ, सबसे पहले हम यहाँ पर फिंगरप्रिंट को लगाएंगे, फिंगरप्रिंट सेंसर को, और इस तरीके से उसको फंसाना है हमें इधर। इसका खांच बना हुआ है फिंगरप्रिंट का, इसको लगाएंगे इस तरीके से। देखिए ये लग चुका है, या फिर इसको हम कुछ ऐसे भी लगा सकते हैं। देखिए लग चुका है, प्रेस हो रहा है। बाकी ये जो है काम सही से कर रहा है। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो देखिए, है ना। चलिए अब मैं इसको पहले पैक कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। इसको दबाना है इस तरीके से एंड सभी के सभी स्क्रू यहाँ पर फटाफट से मैं लगाता हूँ। और स्क्रू लगाने के लिए मैं जिस Screwdriver का इस्तेमाल करता हूँ वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। काफ़ी लोग उसके बारे में पूछ रहे थे, उसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगा, कहाँ से परचेज करना है मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पर अभी हम स्क्रू लगाएंगे। स्क्रू लगाने के लिए मैं इस Screwdriver का इस्तेमाल करता हूँ। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं, इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके ख़रीद सकते हैं। वैसे आपको अदर वेबसाइट से वहाँ थोड़ा सा सस्ता मिलेगा, आप चेक कर सकते हैं। तो मैंने स्क्रू इस तरीके से ना एक मैग्नेट में चिपका के रखे हुए हैं ताकि वो स्क्रू इधर उधर ना हो। ये स्टाइल कैसा लगा बताना, काफ़ी लोग नहीं करते हैं ये चीज़ें और कोई भी स्क्रू डाल देते हैं, ऐसा मत कीजिएगा, जेन्युइन काम करना चाहिए। काफ़ी लोग दो दो तीन तीन स्क्रू लगा के छोड़ देते हैं क्योंकि भाई स्क्रू कसते कसते उनको भी हाथ में कभी कभी दर्द होने लगता है, तो वो लोग भी क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, जेन्युइन काम कीजिए। कभी कभी क्या होता है, एंटीना के पास के अगर आप स्क्रू नहीं लगाते हैं तो एंटीना वर्क नहीं करता है। ऐसी कंडीशन में काफ़ी बार कस्टमर शिकायत लेके आता है, भाई एंटीना काम नहीं कर रहा है। फाइनली यहाँ पर मैंने आ, सारे स्क्रू लगाने के बाद ग्लू वगैरह सही से लगा लिया है। अब हम बैक पैनल को लगाते हैं। देखिए तो ये देखिए सही से अटैच हो चुका है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बैंड लगा लेंगे। जब ये बाद में चिपक जाएगा उसके बाद ये जो फालतू ग्लू हमारा निकल रहा है ना, इसको इस तरीके से रगड़ के आप निकाल लें, ये भद्दा नहीं लगेगा, ठीक है। पहले चिपकने के लिए आप इसको छोड़ दें, बाद में इसको निकालें। देखिए चलिए अब इसमें लगाना हमने रबर बैंड, ताकि ये सही से चिपक जाए, उठेगा नहीं रबर बैंड लगा के। देखिए इस पन्नी को हम बाद में निकाल दें। देखिए ऊपर ये सही से काम कर रहा है। ये देखिए पासवर्ड, हमने रॉन्ग पासवर्ड डाल दिया तो यहाँ पर ये टाइम लेगा। चलिए इसको लगाते थे, दो तीन जगह लगा लेंगे, प्रॉपर इसको लगाना है तब जाके ये सही से अटैच होएगा। इसी तरीके से मैं ऐसे और लगा लेता हूँ। चलिए फटाफट यहाँ पर ये लग चुका है। अब इसको हम छोड़ देंगे पंद्रह मिनट के लिए, उसके बाद ये पैक होकर तैयार यानी कि सेट होकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए कितनी आसान तरीके से हमने इसके एलसीडी को चेंज कर लिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना ना भूलिए और प्यारा से कमेंट आप कर सकते हैं। और कुछ नई वीडियोज़ आप चाहते हैं जिनमें मैं कुछ यूनिक आपको सिखाऊं तो कमेंट करके उस टॉपिक को ज़रूर सजेस्ट करना। Thank you so much for watching this video. Take care.